भारत माता की मंचपर विराजमान भारतिय जनता पार्टी के सभी वरिष्ट नेतागन और इतनी बड़ी संख्या में हम सब को आशिरवाद देने आये हुए इस भीर भुमी के मेरे प्यारे भाई और बैनों इस धर्ती पर बील तेजाजी महराच बगवान देव नारायन बिग्गी कल्यान जी देव धाम जोदपुरिया खोडा गणेसी और माता शाकम भरी की कृपा है ये भुमी अनेक रुश्यों मनुश्यों की तपोस्थली है कार्यस्थली रही है यही पर ख्वाजा मौईलुद्दिन चिस्ति की दरगा भी है मैं जमेर की इस पावन भुमी से समराठ पृत्विराज चावान के शावरिया मा मीरा की भक्ती और विजैसी पथिक जैसे क्रांती विरों की शक्ति को भी नमन करता मैं राजस्तान की प्रतेग माता बहन बेटी को नमन करता हूँ जिनों ने इस धर्ती को बीरों की धर्ती बनाया आज ही देवी अहल्या बाई होलकर जी की जन्म जैन्ती भी राष्ट निर्मान के कारियों के लिए देश के लोगों को कर्यत व्यपत दिखाने की दिशा दिखाने के लिए देवी अहल्या जी को देश हमेशा याद रखेंगा मैं देवी अहल्या बाई होलकर जी को आदर पुर्वक्स रद्धान ली देता मैं आज राजस्तान बीजेपी की सराना करूँगा मैं राजस्तान बीजेपी पूरा उत्सा के साथ हम सभी के स्वर्धे स्वर्गिय बैरोसी इस्सेखावजी का जन्मशती वर्ष मना रही है कुछ दिन पहले पंदरा मई को ही उनकी पुन्यती थी भी थी मैं बैरोसी इस्सेखावजी को भी अपनी विनम्रस रद्धान ली अर्पित करता हूँ बाई और बहनों आज यहां अजमेर आने से पहले मुझे तिर्थ राज पुश कर जाने का सवभागे मिला हमारे सास्त्रों में ब्रह्मा जी को स्रिष्टी का रचईता कहा गया ब्रह्मा जी के आसिरवाद से आज भारत में नव निर्मान का दौर चल रहा है केंद्र में भाजपा के नेत्रुत्व वाली एंडिये सरकार के नव साल भी पूरे हो गए बाजपा सरकार के नव साल देश वास्यों की सेवा के रहे हैं बाजपा सरकार के नव साल सुसासन के रहे हैं बाजपा सरकार के नव साल गरीब कल्यान के लिए समर्पित रहे हैं साथियों देश में 2014 में सबका साथ सबका विकास के नए संकल्प का आवान किया था इस संकल्प में राजस्थान ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है आप याद कीजिए 2014 से पहले देश में क्या स्थिती थी पूरे देश में जनता प्रस्टाचार के विरद सडक पर उत्री हुई थी बड़े बड़े शहरों में आए दिन आतं की हमले होते थे कॉंग्रेस सरकार सीमा पर सडके बनाने से भी डरती थी महिलाओं के विरूत अपराद चरम पर थे प्रदान मंत्री के उपर सूपर पावर थी कॉंग्रेस सरकार रिमोट कंट्रोल से चल रही थी निर्णय होते नहीं थे नीतियां चौपड थी निवेशक निरास्ते युवाओं के सामने अंदकार था जन्ता से वोट लेकर कॉंग्रेस जन्ता को ही कोस रही भाई और भेनों गोर निरासा के इसी माहोल को 2014 में आपने एक वोट से विकास के विश्वास में बदल दिया आज देखिए पूरी दुनिया में भारत का यश्गान हो रहा है आज दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्स ये बोल रहे हैं कि भारत अती गरीबी को समाप्त करने के बहुत नीकट है साथियों आखिर ये बड़लाव आया कैसे ये बड़लाव आया कैसे ये बड़लाव आया कैसे ये बड़लाव आया कैसे इसका जवाब है सबका साथ सबका विकार इसका जवाब है बन्चीतों को वरियता साथियों कॉंग्रेस ने पचाथ साल पहले आप देखिए एक कॉंग्रेस की गारंटी वाली आदत आज की नहीं है पुरानी है पचाथ साल पहले कॉंग्रेस ने की रणविती रही है कि कि गरीबों को भरमाओ गरीबों को तर्शाओ यहां राजस्तान के आप लोगों ने भी इसका बहुत नुक्षान उठाया है साथियों कॉंग्रेस ने किस तरह देश की करोडों महिलाओं और बच्चों के जीवन से खिलवार किया इसका उधारन कॉंग्रेस के समय चिला टीका करण अभियान है जब कॉंग्रेस की सरकार थी तो देश में टीका करण का दाइरा सिरफ साथ प्रतिशत के आसपास ही पहुँच पाया था उस समय कॉंग्रेस के शासन के काल में सो मैं से चालीज गर्भवती महलाए और बच्चे ऐसे होते थे जीने जीवन रक्षक टीके नहीं लग पाते थे अगर कॉंग्रेस सरकार होती तो देश में टिका करण की कवरेच सो प्रतीशत होने में अगर्जस्तान के भी ऐसे लाखों बच्चों और महिलाओं को बचाने का काम बीजेपी सरकार ने किया है साथियों हम सभी ने अपने बच्चबन में अपनी मा को लकड़ी पर खाना बनाते देखा है लकड़ी पर खाना बनाने की विज़े से जो धुवा निकलता था वो हर महिला के जीमन पर संकट लाता था देश की महिलाओं की ये परिशानी भी कॉंग्रेस को कभी नजर नहीं आई कॉंग्रेस सासन में एक गैस कनेक्शन पाने तक के लिए इधर उधर दोड़ना पड़ता था सीफारी से लगवानी पड़ती थी इसलिए 2014 तक सिरफ 14 करोड लोगों के पास ही गैस कनेक्शन था हम अगर कॉंग्रेस सरकार की स्पीड से चले होते तो देश के कौने कौने में गैस कनेक्शन पहुंचने में बिच साल और लग जाते यानि बीना गैस कनेक्शन के एक पीडी और गुजर जाती मुझे ये स्थिती स्विकार नहीं थी इसलिए ही पिछले नव साल में बीजेपी सरकार ने देश के 19 करोड से अधिक लोगों को गैस कनेक्शन दिया है इस गैस कनेक्शन के मेरे भाई बहन अच्छी तरह जानते हैं हमारे देश में 2014 तक 18 करोड से जादा ऐसे परिवार थे जहां नल से जल नहीं आता था पाइप से पानी का कनेक्शन ही नहीं था बीजेपी सरकार ने बीते तीन साल में नव करोड लोगों को पाइप से पानी के कनेक्शन से जोड़ा है अगर कॉंग्रेस की सरकार होती तो उसे यही काम करने में 20 साल और लग जाते हैं जब संकट हल करने में पानी से जुड़ी चुनोत्यों को समाप्त करने में कॉंग्रेस सरकार कभी आगे बढ़कर काम नहीं करती कॉंग्रेस को सिरब जूट बोलना आता है और आज भी कॉंग्रेस यही कर रही है साथियों कॉंग्रेस ने वीरों की इस धर्ती और यहां के वीरों के साथ भी हमेशा धोखा किया है एक कॉंग्रेस ही है जो चार दसक तक बन रैंक बन पेंशन के नान पर हमारे पुर्वस सैनिकों से विश्वास गात करती रही कागजों पर सिरफ पान सो करोड रुपिय रखकर कॉंग्रेस कहती थी कि वो वन रैंक वन पेंशन लागू करेगी जबकि इसके लिए हजारों करोड रुपियों की जरुवत थी बाजपा सरकार ने न सिर्फ वन रैंक वन पेंशन को लागू किया बलकि पुर्वस सैनिकों को एलियर पी दिया वन रैंक वन पेंशन लागू हने के बाद अठारा हजार करोड रुपियों से ज़्यादा की रासी एरियर के तौर पर पुर्वस सैनिकों को मिली है इसका अलाब राजस्तान के भी करीब-करीब दो लाख पुर्वस सैनिकों को मिला है वन रैंक वन पेंशन लागू होने की वज़ा से देश के पुर्वस सैनिकों की जेब में अब तक करीब-करीब 65,000 करोड रुपिया गया है 65,000 करोड रुपिया दोस्तों आप कलपना कर सकते हैं कहां कॉंग्रेस के 500 करोड रुपिये और कहां बीजेपी सरकार के 65,000 करोड रुपिये अगर बीजेपी सरकार ना होती तो पुर्वफोजियों को आज भी वन रैंक वन पेंशन का इंतजार ही करना पड़ता साथियों कॉंग्रेस की गलत नितियों का सबसे जादा नुक्सान अगर किसी को उठाना पड़ा तो वो देश के छोटे किसान है छोटे किसानों की जरुवत पर छोटे किसानों की मदद करने पर कॉंग्रेस ने कभी त्यहान नहीं दिया ये भारतिये जनता पार्टी है जिसने पहली बार छोटे किसानों की मुश्किलों को समझा उनकी परेशानी दूर करने की कोशिश की हमने छोटे किसानों के हितों को ध्यान में रख कर पिछले नव वर्ष में क्रिशी पजेट में लगपक छे गना वृद्धी की है छे गुना वृद्धी भाजपास सरकार में पहली बार किसानों को लागत का डेड़ गुना समर्थन मुल्डता हुआ पहली बार किसानों को बैंक खाते में उनकी उपज का पैसा मिलना सिनिश्चित हुआ पहली बार किसानों को इन नाम के रुप में राष्ट्रिय मंडी मिली है पहली बार किसी फतल बिमाई वजराते किसानों को सबालाग करोड रुपिय से अधिक का मुआवजा मिला है पहली बार अभियान चलाकर किसानों को बीजों की दोहजार नई वराइटी दी गई है पहली बार पशु पालोकों को, मचली पालोकों को, उसको किसान क्रेडिट कार्ड की सुविधा मिली है, पहली बार यूरिया की काला बाजी रुकी है, निम कोटी होने का फाइदा किसानों को मिला है, पहली बार किसानों को लिक्विड नेनो इविया जैसा मेडिन इंडिया उ दी जैसी योजना सुरू हुई है तो इसके तहट अभी तक ग्यारा करोर किसानों को करीब डाइ लाग करोर रुपिय मिल चुके हैं साथ क्यों ये बीजेपी की हितरकार है जिसने गेहू और जान की खेटी के अलावा भी किसानों को आए के दूसरे सादनों पर और जादा काम के लिए हमने अभ्यान चलाया लाखों किसानों को सॉलर पंप भी दिये पहली बार देश में प्राकृतिक नेच्रल फार्मिंग के लिए इतना बड़ा अभ्यान शुरू किया गया पहली बार शहत का उत्पादन बढ़ाने और उसके निर्यात के लिए भी बीजेपी सरकार ने विशन मिशन चलाया पहली बार जवार बाजरा जैसे भारत के स्री अन्ना को बेस्विक पहचान देने का प्रयात हुआ पहली बार किसी सरकार ने मोटे अनाज वुगाने वाले देश के धाई करोड किसानों की चिंता की है भारत के प्रयाद से ही सहुतरास ने 2023 को मोटे अनाज कंतरवास्त्री वर्ष गोशित किया है इन सब का फायदा यहां राजस्तान के किसानों को हुआ है इस खेतर के किसानों को हुआ है भाई योः बहनो आज कल बहुत से लोग पुछते हैं कि देश पे जो विकास के बड़े बड़े काम हो रहे है उसके लिए ये मोदी इतने पैसे लाता कहां से है चारो तरव विकास का चाम चल रहा है इतने पैसे मोदी लाता कहां से है मैं बताता हूँ मोदी पैसे कहां से लाता है पहले पैसे कहां जाते थे और आज कहां जाते हैं वो भी बताता हूँ हमारे देश में विकास के काम के लिए पैसे की कमी कभी भी नहीं रही है यह बहुत जरूरी होता है कि जो पैसा सरकार भेजे वो पूरा का पूरा विकास के कारियों में लगे लेकिन कॉंग्रेस ने अपने शांसन में देश का खून चुशने वाली ऐसी प्रस्त व्यवस्ता बना दी थी जो देश के विकास को खाये जा रही थी खोखला कर देती कॉंग्रेस के नेता पूर्वप्रधान मंत्री राजीव गांधी ने सार्व जनी गुरूप से माना था कि कॉंग्रेस सरकार सो पैसे भेटती है एक रुपिया अगर भेटती है तो सो पैसे मैंसे 85 पैसे प्रस्टाचार की भेट चड़ जाते थे कॉंग्रेस हर योजना में 85 परसेंट कमिशन खाने वाली पार्टी है साथियों बीजेपी सरकार ने बीटे नव वर्षों में जो देश का इतना विकास किया है वो इसलिए संभव हो पाया क्योंकि बीजेपी कॉंग्रेस की लूट के रास्तों को ही बंद कर रही है बीटे नव वर्षों में बीजेपी सरकार ने आधुनिक हाइवे और रेल्वे पर करीब 24 लाग करोड रुपे खर्च किये हैं हाइवे और रेल्वे 24 लाग करोड अगर कॉंग्रेस की सरकार होती राजीव गांदी ने जो कहा था उत प्रकार करें विचार करें तो इस मैं से 24 लाग करोड मैं से 20 लाग करोड रुपे बीच में ही लूट जाते ना रेल्व बनती ना रावड बनता बी तेन नव वर्षों में बीजेपी सरकार ने 29 लाग करोड रुपे डारेक बेनिफिट ट्रांसपर डीबीटी के माध्यम से सीधे गरीबों के बैंक खाते में जमा किये अगर कॉंग्रेस सरकार होती तो इस में से 24 लाग करोड रुपिये 85 रुप पैसों के हिसाब से 24 लाग करोड रुपिये बीच में ही लूट जाते ताक क्यों और जब लूट की बात होती है ना तो कॉंग्रेस किसी में बेजबाव नहीं करती कॉंग्रेस देश के हर नागरिक को गरीब हो दलीत हो पीडीत हो शोशित हो वंचीत हो आदिवासी हो अलपसंख्य हो दिव्यांग हो महिला हो युवा हो सबको सबको समान भाव से लूटती है 29 वर्षों में बीजेपी सरकार ने आदिवासी बच्चों को 22 हजार करोड रुपे से जादा पढ़ाई के लिए बेजे हैं अगर कॉंग्रेस सरकार होती तो इसमें से 19 हजार करोड रुपिये बीच में ही लूट जाता बीटे नव वर्षों में बीजेपी सरकार ने पानी सुविदाओं के लिए पौने चार लाग करोड रुपिये का प्रावधान किया अगर कॉंग्रेस सरकार होती तो इसमें से भी सवा तिन लाग करोड रुपिये बीच में ही लूट जाते आप कल्पना कर सकते हैं इसका कितना बड़ा नुकसान हमारी राजस्तान की माताओ बहनों बेटियों को भी उठाना पड़ता सास्यों गरीब का सबसे बड़ा सपना उसका अपना घर होता है कॉंग्रेस सरकार के समय गरीबों को जो गर मिलते थे वो चार दिवारों के खंड़हर बनके रह जाते थे उससे ज़्यादा कुछ नहीं होते थे ऐसा इसलिए होता था क्योंकि कॉंग्रेस गरीब के गरों को भी लूट लेती थी बीते नव वर्षों में बीजेपी सरकार ने दो लाग पचीस हजार करोड रुपिये गरीबों को घर बनाने के लिए दिये हैं अगर कॉंग्रेस सरकार होती तो उसमें से दो लाग करोड रुपिये बीच में ही लूट जाते बाकी बचे पचीस हजार करोड रुपिये में घर न बनता खंड़हर ही बनते घर का सपना कभी पूरा नहीं होता साथियों बीते नव वर्षों में बीजेपी सरकार ने मुद्रा यूजना के तहट करीब 24 लाग करोड रुपिये की मदद मेरे देश के युवाओं को की है ये पैसा भी पूरा का पूरा युवाओं के बैंक खातों में गया है साथियों जब देश का पैसा देश के विकास में लगता है तो विकास दिखता भी है और विकास महसूस भी होता है ये हम राजस्तान में भी होते हुए देखने हैं राजस्तान में बहुत बड़े रेल नेट्वर्क का बिल्ली करन हो चुका है कुछ समय पहले ही मुझे दिल्ली अजमेर वंदे भारत एक्स्पेस को हरी जंडी भी दिखाने का भी अवसर मिला था इस तेन से फुसकर आने वाले लोगों को ख्वाजा मुईनुद दिन चिस्ति की दरगा आने वाले लोगों को बहुत मदद मिली है डेडिकेटेट फ्रेट कोरीडोर का लाप मिलना भी राजस्तान को शुरू हो चुका है दिल्ली मुंबई अक्प्रिस वेसे भी राजस्तान का नेक जिलों को लाब हो रहा है बॉर्डर के खेत्रों तक पहुंचना भी अब और आचान हुआ है इन सभी ने राजस्तान में टूरिजम को बढ़ाने में रोजगार के अउसर बढ़ाने में बहुत बड़ी मदद की है साथियों पिछले नव वर्षों में भारत के लोगों ने अपने जिस सामर्थ का प्रदर्शन किया है उसकी जितनी प्रथमसा की जाए वो कम होगी देश की हर सफनता के पीछे भारत के लोगों की मैनत है भारत के लोगों का पसीना है देश को आगे ले जाने के लिए हर भारत वासी ने जो संकल्प दिखाया है वो अभितिय है ये भारत के लोग ही है जिनोंने महामारी के बाद देश की अर्थ ववस्ता को नई उचाई पर पहुंचाया है ये भारत के ही लोग है जिनकी बज़े से आज दुनिया कह रही है कि ये दशक भारत का दशक है ये सदी भारत की सदी है लेकिन भाई और बहनो भारत की ये उपलब्दिया भारत के लोगों की एक काम्याभी कुछ लोगों को पच नहीं रही है तीन दिन पहले आपने ये देखा है भारत को नया संसत भवन मिला है आपने टीवी पर देखा मैं आप से पूछता हूँ ये नया संसत भवन आपको गर्व हुआ कि नहीं हुआ? आपका माथा उंचा हुआ कि नहीं हुआ? अमारे देश की शान बढ़ने का आपको आनंद हुआ कि नहीं हुआ? लेकिन कॉंग्रेश और इसके जैसे कुछ दलो ने इस पर भी राजनीती का कीचड उचाला कई कई पीडियों के जीवन में ऐसे आउसर एक बार ही आते हैं लेकिन कॉंग्रेश ने भारत के गवरव के इक्षन को भी अपने स्वार्थी विरोत की भेंट चड़ा दिया कॉंग्रेश ने साथ हजार स्रमिकों के परिश्रम का देश की भावना और अकांचाओं का अपमान किया है साथ हजार मद्गूरों के पसीनों को उन्होंने लात मारी है उनको गुसा इस बात का है कि गरीब का बेटा इनके अहंकार चागे आड़ा कैसे आ रहा है अड़ा कैसे हुआ है इनको गुसा इस बात का है कि गरीब का बेटा इनकी मन मानी चलने क्यों नहीं दे रहा इनको गुस्सा इस बात का है कि गरीब का वेटा इनके प्रस्टाचार पर इनके परिवार बात पर सवाल क्यों खड़े कर रहा है साथियों, 2014 में आप लोगों ने कई दसों को बात केंद्र में एक स्थीर सरकार बनाई पाँज पांके ने आपके हर आदेश की मर्यादा रखी है लेकिन आपने पाँच वर्स पहले राजस्तान में भी एक जनादेश दिया था और बदले में राजस्तान को क्या मिला? क्या मिला? अस्थिर्ता और अराजक्ता यहां पांक साल से विधायक, मंत्री, मुख्यमंत्री आपके लड़ने में ही बीजी है राजस्तान की जन्ता की कॉंग्रेस को कोई चिन्ता नहीं है राजस्तान में अपना चरम पर है लोग अपने तीज त्योहारतर शांती से नहीं मना पाते कब कहां दंगा हो जाए इसकी कोई गारंटी नहीं और कॉंग्रेस सरकार आतन की ओपर महरबान है कॉंग्रेस की सरकार आकंट तुस्ती करण में डूब गई है साथ क्यों यहाँ बेटियों के खिलाब साजिस करने वालों को राजस्तान की कॉंग्रेस सरकार ने खुली छूट दे रखी है कॉंग्रेस सरकार को बेटियों की सुरुच्छा की बेटियों की हितों की परवा नहीं है साथ क्यों आपका यह प्यार आपके आँचिरवार यह मेरी बहुत बड़ी उर्जा है मैं बड़े संतोस के साथ कह सकता हूँ कि बीते नव वर्षव में बीजेपी सरकार ने माताओ, बैनों, बेटियों के जीवन चक्र से जुड़ी हर समस्या पर ध्यान दिया गरबावस्ता के दोरान शिशु को पौस्तिक खाना मिले, इसके लिए हमने मात्रू बंदना योजना चलाई महिलाओं के बैंक खाते में पैसे बेजने शुरू किये शिशु का जन्म स्पताल में हो, हमने इसके लिए भी अभ्यान चलाया बेटी को कोक में ही ना समाब तक दिया जाए इसके लिए बेटी बताओ, बेटी पढ़ाओ जैसे जना अंदोलन शुरू किये बेटी जब बड़ी होकर स्कूल जाने लगे तो सोचालाई ना होने की वेज़े से कुछ स्कूल ना छोड़े इसके लिए करोड़ों सोचालाई बनाए बेटी की सिक्षा जारी रहे इसके लिए सुकन्य समुर्थी योजना में इतना ज़ादा व्यात देने का काम क किया बेटी बड़ी होकर कुछ अपना काम कर सके इसके लिए बीना गैरंटी मांगे लोन देने वाली मुद्रा योजना शुरू कर दी मा मनने के बाद भी अपनी नोकरी जारी रख सके इसके लिए मास्तरुत्वा उकास में वृद्धी की बेटी अगर साइनी स्कूल जाना चाहे तो उसके लिए हमने साइनी स्कूल के द्वार खोल दिये बेटी अगर सेना में अफसर बनना चाहती है तो तीनों सेनाओं में हमने बेटियों के लिए नए रास्ते बना दिये आज बड़ी संख्या में हमारी वीर बेटियां अगनी वीर में भरती हुई है नव सेना में नाविक भरती हुई है गाओं की बेहनों को कमाई के अवसर बढ़े इसके लिए नव करोर बहनों तक सेल्फ हेल्फ क्रूप का विस्तार किया और सहायता को भी दोगुना कर दिया बेटी को रसोई में दूआ सहना ना पड़े इसके लिए उजवला का गैस करेक्शन दिया बेटी को पानी के इंतजाम में परिशन ना होना पड़े इसके लिए हमने हर घर पाइप से पानी देने की योज़ना सुनू की बेटी को अंदरे में ना रहना पड़े इसके लिए हमने सवभा की योज़ना से मफ्त बिजली करेक्शन दिया बेटी पैसे की कमी की वेज़े से अपनी बिमारी छिपाए नहीं इसके लिए हमने उसे आयुस्मान काडित की ताकत दे दी बेटी का गर भी संपत्ति पर भी अधिकार हो इसके लिए पी-एम आवाद गरों में उसे संयुकत भागीदारी दी गुहिडी को अपनी बचत अनाच के डिपों में ना रखनी पड़े इसके लिए उसे जंदर निवजना के तहर बड़ी संग्या में बैंक खाते खोले और इन सब प्रयासों का जो परणाम रहा है वो भी अपुर्पुर्वा है सच है यह है कि कॉंग्रेस के पास राज़स्तान के लिए देश चलिए कोई काम करने के लिए मंगल कलपना नहीं है सुबा विचार नहीं है उनके पास कोई एजंडा नहीं अपने कुशासन को ढगने के लिए कॉंग्रेस ने एक और नया फॉर्मिला खोज लिया है यह फॉर्मिला है जूठी गरंटियों का राजस्तान के किसान और नव जवान तो इसके बुक्तब होगी है यह लोग दस दिन में गारंटी पुरी करने वाले थे याद है ने यह गारंटी याद है ने उन्होंने पिछली बार दी थी दस दिन में पुरे करने वाले थे आप मुझे बताईए जो कॉंगरेस ने कहा था जो बादा किया था वो निभाया क्या वो पुरा किया क्या जो कहा वो किया क्या भाई और बहनों यह ऐसी गरंटियां देते हैं जिनको अगर अमल में लाए जाए तो राज और देश दिवालिया हो जाएगा दुनिया में आज जो देश दिवालिया हो रहे हैं उनकी स्थिति आप देख रहे हैं लेकिन गॉंगरेस का यही बीजन है यही नीती है इसलिए कॉंगरेस से राजस्तान के लोगों को बहुत सावदान रहना है साथियों विक्सित भारत के संकल्प को पूरा करने के लिए विक्सित राजस्तान बहुत जरूरी है इस दसक के अगले साथ साल बहुत एहम है इन साथ सालों में देश के लोग भारत का काया कल्प होते हुए देखेंगे भारत का आधुनिक इंफ्राटेक्ट्यार आधुनिक हाइवे आधुनिक रेलवे आधुनिक एरपोर्ट दुनिया में किसी देश से कम नहीं होंगे भारत के लोगों के पास दुनिया के किसी देश से कम सुविदाय नहीं होगी भारत के लोगों के पास शिख्षा के स्वात के बैतनि साथन होंगे भारत दुनिया के सबसे बड़ी manufacturing factory के रूप में उभर आकर का आने वाली है बारत दुनिया में सबसे बड़े निरियातक देशों में से एक बनेगा बारत दुनिया में सबसे बड़े टुरिस्ट डेस्टिनेशन में से एक बनेगा इन सभी में राजिस्तान के लोगों को बहुत बड़ी भूमी का निपानी है पराक्रम और परिश्रम की पुण्य भूमी नव निर्मान का आवान कर रही है इस नव निर्मान को आथिरवाद देने के लिए आप सभी इतनी बड़ी संग्या में आए मैं आपका बहुत पदाभार व्यक्ता करता हूँ और मैं देश वाजों को भी स्वाज दिलाता हूँ आपने नव साल मुझे काम करते देखा है बिना ठके बिना रुके सिर्फ और सिरफ एक सो चालिस करोर देश वाजी यही मेरा परिवार यही मेरा परमात्मा और अभी भी आपके उजवल भविश के लिए जी जान से जुटा रहूंगा यह आशिरवाद यह आपके आशिरवाद ही मेरी ताकत है वही मुझे काम करने की प्रणा देती है मेरे साथ दोनों हाथ उपर करके बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत-बहुत धन्यवाद